चीन को 2020 में गलवान घाटी में हुई हिंसक जड़प में बहुत बड़ा नुकसान हुआ था ये दावा खोजी ऑस्ट्रिलिया अकबार दकलाकसिन की रिपोर्ट में किया गया है एंथनी क्लान की रिपोर्ट में खुलासा किया गया है कि घाटी में गलवान नदी को पार करते समय 38 चीनी सैनिक पानी में बह गय थे और डूब कर मर गय थे ये संख्या चीन की तरफ से बताई गई संख्या से 9 गुना ज्यादा है चीन ने अंतराश्ट्री मीडिया में अपने मारे गए सैनिकों की संख्या सिर्फ चार बताई थी रिपोर्ट में कहा गया है कि तथ्यों को प्रभावित करने के लिए गलवान में हुई दो अलग-अलग जड़कों की तस्वीरों को आपस में जोड दिया गया रिपोर्ट में कहा गया है कि चीन ने गलवान संखर्ष में मारे गए सैनिकों का खुलासा नहीं किया लेकिन उसने युद में मारे गए अपने सैनिकों के लिए मरनु प्रांथ पदक की घोशा की थी आस्ट्रेलिय अक्बार के इस रिपोर्ट को डेर साल की रिसर्च के बाद तयार किया गया है मामले की जाच के लिए इंडिपेंडेंट सोशल मीडिया रिसर्चर्च की टीम तयार की गई थी जिसने गलवान डिकोडेट सीशक से एक रिपोर्ट जारी की एंथनी क्लान की अगवाई वाली स्पेशल रिपोर्ट में बताया गया है कि चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी यानि पी एल ए की कई सिपाही उस राद गलवान नदी में बह गये थे इसमें ये दावा किया गया है कि 15 से 16 जून की लड़ाई के शुरुवाती दौर में शूने तापमान में तेजी से बहने वाली गलवान नदी में तैरने का प्रयास करते वे कई चीनी सैनिक मारे गये थे रिपोर्ट्स में मरने वाले चीनी सैनिकों की संख्या 38 बताई गई है चीनी सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म वीबो के कई यूजर्स के हवाले से ये रिपोर्ट दावा करती है कि उस रात को कम से कम 38 पी एले सैनिक नदी के तेज बहाव में बह गये थे इनमें एक वांग नाम के सैनिक भी शामिल थे और सिर्फ वांग के मरने की आधिकारिक घोशा ही चीनने की थी रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि 15 जून की लड़ाई एक अस्थाई पुल निर्मार को लेकर शुरू हुई थी भारतिय सैनिकों ने मई 2020 में गलवान नदी के एक धारा पर पुल का निर्मार किया दूसरी ओर चीनी सेना अप्रेल से बफर जोन में बुन्यादी धाचा तयार कर रही थी 6 जून को 80 PLA सैनिक भारतिय पक्ष की ओर से बनाए गए पुल को तोड़ने आए इसके रक्षा के लिए 100 भारतिय सैनिक आ गया है ये फैसला लिया गया कि दोनों पक्ष बफर जोन को पार करने वाले सभी सैनिक कर्मियों को वापस बुलाएंगे हालात इतने खराब हो गए कि 4 दशकों से ज्यादा वक्त बाद LAC पर गोलिया चली इसी दोरान 15 जून को गलवान घाटी में चीनी सेना के साथ हुई जड़प में 20 भारतिय सैनिक शहीद हो गए थे रिपोर्ट्स में कहा गया है कि चीन की सेना ने अपने वादे का पालन नहीं किया इस रिपोर्ट्स ने ड्रागन के सभी प्रोपगैंडा को द्वस्त कर दिया है तो कैसा लगा आपको हमारा वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईए बाकी देश और दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के ले सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल टीवी नाइन भारतवर्ष डिश्टल कोरोना धर नहीं देखता जात नहीं देखता अमीर गरीब उच नीच नहीं देखता कोरोना कोरोना सिर्फ मौका देखता है लेकिन आप उसे मौका मत दीदिए बस इतना कीजिए जब कभी दफ्तर से बाजार से घर लोगिए तो इतना खयाल ज़रूर रखिए कहीं आपके साथ कोरोना आपके घर तो नहीं जा रहा बुलिये मत कोरोना अभी जिन्दा है